यूपी के संद गवीर नगर जनपत के ब्लॉक से मर्यावा में हुए दोबारा ब्लॉक प्रमुखी के चुनाव में कॉंग्रेस समर्थक मुम्ताज एहमत ने भारी मतों से जीत दर्ज की है ऐसे में इस चुनाव में क्या कुछ खास रहा देखिए हमारी इस रिपोर्ट किसी दंगल का नहीं बलकि चुनावी वर्चस्व का था जिसमें प्रतियासियों ने साम दाम दंड भीद सब कुछ दाव पर लगा दिया था दरसल हुआ यूँ कि सेमरियामा ब्लाक में जो वर्तमान के ब्लाक प्रमुख थे मशुहूर आलम चौधरी उनके कारेओं से उनके वोटर यानि की बीडीसी और छेत्रवासी संत्रुष्ट नहीं थे जिसके चलते दुबारा चुनाव के लिए चुनाव आयोक से लेकर तमाम सरकारी महकमों में बीडीसी ओने पैरविश शुरू कर दी थी इसके बाद छेत्र के रोहित पांडे और रोहन पांडे ने अविश्वास प्रस्तावल आकर मशुहूर आलम को चौधरी का चान बना कर मजबूरी का रास्ता दिखा दिया और उनको ब्लाक प्रमुख के कुरसी से उठा दिया फिर क्या था अविश्वास प्रस्तावल मिलने के बाद विपक्षियों ने दोबारा चुनाव करवाए जिसमें कांग्रेस समर्थक मुम्ताज अहमत को बलाग फ्रमुक का फ्रबल दावेदार बनाकर चुनावी अखाडे में कुदा दिया गया जिसके बाद इस चुनावी जंग में 121 वोट वाले बीडीसी ने अपना मत दिया जिसमें 115 वोट पड़े इसे 115 वोट में अकेले सब वोट मुम्ताज अहमत को मिला वही जब मुम्ताज ने वोटों का शतक लगाया तो पार्टी खेमे से लेकर समर्थकों तक में ऐसी खुशी की लहर दोड़ पड़ी कि मानो आकास गंगा में मोतियां तैर रही हो आपको बता दे कि इस चुनाओ में बीडिसी ने अपना 9 वोट सुनिता पांडे को दिया था जो कि मशुहूर आलम चौधरी के जगहां पर इस बार प्रत्याशी के रूप में वलात फ्रमुक के मैदान में खड़ी थी संत कवीर नगर से प्राइम टीवी के लिए चंद्रभान गुपता के रिपोर्ट